ब्रेक के बाद स्वागत है आप सभी का Cnews Bharat में। कानपुर की सीसामऊ सीट पर समाजवादी पार्टी की प्रत्याशी नसीम सोलंकी ने 8,629 वोटों से जीत दर्ज कर ली है। नसीम को 20वें राउंड तक की मतगणना में कुल उनसठ वोट मिले। bjp प्रत्याशी सुरेश अवस्थी को इकसठ वोट मिले हैं। भाजपा प्रत्याशी सुरेश अवस्थी ने पहले ही हार स्वीकार कर ली थी। वहीं काउंटिंग पूरी होने से पहले ही भाजपा प्रत्याशी ने मैदान छोड़ दिया है। सुरेश अवस्थी अंतिम निष्कर्ष आने से पहले ही मतगणना स्थल छोड़कर बाहर निकल आए। वहीं सपा की जीत के बाद पार्टी कार्यालय में जश्न का माहौल देखने को मिल रहा है। इरफान सोलंकी जिंदाबाद, नसीम सोलंकी जिंदाबाद, जेल के ताले टूट गए, इरफान भैया छूटेंगे जैसे अनेक नारे सपा कार्यकर्ताओं ने जमकर लगाए। बता दें, ये सीट सपा का गढ़ मानी जाती है। यहां से नसीम सोलंकी के पति इरफान सोलंकी ही विधायक थे। इरफान को सजा होने के बाद उनकी विधानसभा सदस्यता रद्द कर दी गई थी। उसके बाद सीसामऊ सीट पर उपचुनाव हुए। अखिलेश यादव ने सीट पर इरफान की पत्नी नसीम सोलंकी और bjp ने सुरेश अवस्थी को टिकट दिया था। ऐसे कई फैक्टर बने जिनसे नसीम सोलंकी सपा का गढ़ बचाने में कामयाब रही। बता दें, सीसामऊ सीट 2012 से सपा के इरफान सोलंकी के पास थी, जिनके आगजनी में मामले में जेल जाने पर उपचुनाव की दुदंदी बजी। सपा ने उनकी पत्नी नसीम सोलंकी को उतारा है, जबकि भाजपा ने अपने पुराने कार्यकर्ता सुरेश अवस्थी पर फिर से विश्वास जताया था। बसपा से वीरेंद्र कुमार मैदान में थे।
आइए आपको बताते चले, मैं Cnews Bharat से सीसामऊ उपचुनाव की मतगणना सफलतापूर्वक संपन्न हुई है, जहां पे देखना, देखने को मिला है भारी पुलिस बल के साथ चप्पे चप्पे पे पुलिस की निगरानी थी, जिसमें कोई अराजकता नहीं फैलाई गई। और एक तरफ समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ताओं के अंदर काफी खुशी देखने को मिली है और समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ता एक खुशी का जश्न की, की तैयारी करने में जुट गए हैं। हितेन तिवारी के साथ कैमरामैन अनिल मिश्रा।
कानपुर से सी न्यूज संवाददाता हितेंद्र की रिपोर्ट। बता दें, नसीम सोलंकी के प्रचार के लिए सपा महासचिव शिवपाल यादव और सांसद डिंपल यादव ने मोर्चा संभाला था। जहां शिवपाल लगातार जनसभाएं कर रहे थे, वहीं डिंपल ने उनके लिए रोड शो किया था, जहां नसीम सोलंकी को जनता ने अपना समर्थन दिया और सत्ता पर काबिज की। फिलहाल के लिए खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देश दुनिया की बाकी खबरों को जानने के लिए आप देखते रहिए Cnews Bharat.